Welcome back दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस नई वीडियो में दोस्तों। तो दोस्तों जैसे कि मैं रोज़ आपको कुछ ना कुछ सिखाने की कोशिश करता हूँ, जो मैं कार्य करता हूँ, जो भी मैं फॉल्ट सही करता हूँ उसके बारे में आपको मैं सिखाने की पूरी कोशिश करता हूँ। और आज की वीडियो में भी आपको मैं कुछ नया सिखाने वाला हूँ। अगर आप एक नए इलेक्ट्रीशियन हैं, आप काम करते हैं, तो नए इलेक्ट्रीशियन के लिए दिक्कत तब आती है जब उसे कभी अगर फॉल्ट ढूंढने के लिए कभी भेज दिया जाता है तो उसे फॉल्ट को फाइंड करना बहुत मुश्किल हो जाता है। कैसे फाइंड करना है, कई सारे तारे होती तो कंफ्यूज होता है। इसके लिए दोस्तों आपने घबराना नहीं है। आज की वीडियो में ऐसे ही मैं एक फॉल्ट की बात करूंगा जो मैं आज ही मैंने फाइंड किया है। जहां मैं गया था वहां क्या फॉल्ट था और उसके बारे में आज की वीडियो में बात करेंगे। नए आए हैं पहली बार तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए। जैसे कि दोस्तों मेरे को बुलावा आया तो मैं गया फाइंड करने, जो भी दिक्कत थी, हो क्या रहा था दिक्कत दोस्तों, ये हमारी यूपीसीएल, ये हमारी जो होती है मेन लाइन होती है दोस्तों, ठीक है, जिससे हमारा अंदर मीटर लगा रहता है, यहाँ पर मीटर लगा रहता है, ठीक है, जो हाइडल की हमारी लाइट आती है उससे हमारे घर के अंदर लाइनें बढ़ जाती है। और इसमें क्या था, हमारे जो घर में जो थे करीब पंद्रह सोलह कमरे थे, तो इन्वर्टर लगा हुआ था। हो क्या रहा था कि इन्वर्टर की लाइन अंदर नहीं आ रही थी, ठीक है, मेन था, आप समझिएगा वीडियो को, मेन लाइन आई हुई थी, ठीक है, जो एसी करंट था मेन वो आया हुआ था। उसके बावजूद क्या हो रहा था, जब इन्वर्टर से जो आउटपुट जानी चाहिए थी वो काम नहीं कर रहा था, पूरे घर में लाइटें बंद थी। तो उसको मैंने कैसे ढूंढा इस वीडियो में आपको मैं पूरा बताऊंगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको ये जानना होगा, जब भी आप किसी घर में दोस्तों इन्वर्टर लगाते हैं तो हमारा जो इन्वर्टर होता है दोस्तों, ठीक है, ये हमारा इन्वर्टर होता है, तो यहाँ पर हमारा मेन की लाइन ऑन रहती है। जब हमारी लाइट रहती है तो यहाँ पर जो हमारा इंडिकेटर होता है मेन का वो ऑन रहता है, ठीक है। और जब हमारी लाइट जाती है तो यहाँ पर इको मोड या यूपीएस मोड आपने जिसमें भी रखा हुआ है उसकी यहाँ पर लाइट जलती है जब हमारी मेन भाग जाती है। तो उसके बाद से हमारी जो सप्लाई होती है, यहाँ से आपने देखा होता है सिंगल वायर हम घर को दिए होते हैं, सिंगल वायर से हमारी लाइट अंदर जल रही होती है। कभी आपने सोचा है कि आपने जो सिंगल वायर दी है, सिंगल वायर इसमें हमारा फेस होता है, ठीक है, इसमें हमारा फेस होता है और न्यूट्रल उसको कहाँ से मिलता है। अभी कितने लोगों को ये पता नहीं होगा कि हम सिंगल वायर ले आते हैं और न्यूट्रल उसको कहाँ से मिलता है, क्योंकि जब हमारी हाइडल की जो मेन हमारी आई होती है, जो मीटर में दो तारें आई होती है मीटर में हमारी, ठीक है, और यहीं से हमारी दो तारें अंदर को गई होती हैं, तो जब हमारी लाइन जाती है तो वहाँ से न्यूट्रल भी कट हो जाता है, ठीक है, न्यूट्रल भी कट हो जाता है। तो हमारे घर की लाइन को न्यूट्रल मिलता कहाँ से, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। अगर आपको पता है प्लीज़ कमेंट कीजिए, इसका मैं अभी थोड़ी देर में आपको बताता हूँ। तो दिक्कत वहाँ क्या हुई थी, हमारी मेन लाइन भी वहाँ ऑन थी, ठीक है, मेन लाइन भी ऑन थी और घर में जो हमारे मेन लाइन में जो पॉइंट थे वो ऑन थे, जो मेन लाइन में जो पॉइंट थे वो ऑन पोजीशन में थे, सारे जल रहे थे, और जो इन्वर्टर जो इन्वर्टर के पॉइंट थे वो ऑफ हो चुके थे।
लाइट होने के बावजूद भी, ठीक है। तो इसका कारण क्या था और इसको आपने कैसे ढूंढना है, मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। सबसे पहले दोस्तों आपने क्या करना है, आपने देखना है कि हमारे जो हमारा इंडिकेटर है उसमें मेन आ रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है। जब मैं वहाँ गया था तो मैंने देखा इन्वर्टर में मेन जो था हमारा, ना मेन में हमारा कोई इंडिकेटर ऑन था, ना हमारा चार्जिंग में कुछ इंडिकेटर ऑन दिखा रहा था, केवल वो यूपीएस ऑन दिखा रहा था, यूपीएस ऑन दिखा रहा था, यूपीएस ऑन दिखा रहा था। उसके बाद से हमने इन्वर्टर को देखा, हमने टेस्ट लैम्प से इसका जो पीछे आउटपुट होती है उसमें ऑन, उसमें टेस्ट लैम्प लगाया हमने, उसके बाद से उसमें बल्ब जल रहा था, ठीक है, उसमें बल्ब जल रहा था। इसका मतलब है हमारे इन्वर्टर से आउटपुट जा रही थी। आउटपुट अगर जा रही थी तो घर के अंदर लाइटें क्यों नहीं जल रही थी, यही मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों क्या था, जो हम हमने इन्वर्टर को जो मेन दे रखा था, ठीक है, मेन देते हैं हम न्यूट्रल और फेस, ये न्यूट्रल और ये फेस, ठीक है। जो मेन दे रखा था उसको आपने चेक करना है कि वहाँ पर मेन आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो जब हमने इन्वर्टर का प्लग निकाला है उसके बाद से हमने वहाँ पर टेस्ट लैम्प लगाया, टेस्ट लैम्प लगाया तो वहाँ पर लाइट नहीं थी, ठीक है, ओके। लेकिन होता क्या है, जब हमारी लाइट वहाँ पर नहीं भी होती है, लाइट चली जाती है, तो उसके बाद हमारा इन्वर्टर बैकअप देता है। लेकिन क्या कारण था कि घर के अंदर लाइन नहीं जा रही थी, इन्वर्टर बंद था। तो जब हमने पता किया तो हमने यहाँ पर हमने टेस्टर डाला, टेस्टर, ठीक है, टेस्टर जब हमने डाला है तो हमने हम क्या देखते हैं कि यहाँ पर फेस तो आ रहा है लेकिन न्यूट्रल नहीं आ रहा है। यहाँ पर हमारा फेस तो आ रहा था मेन में, यहाँ पर न्यूट्रल नहीं आ रहा था, ठीक है, न्यूट्रल नहीं आ रहा था। तो उसके बाद से हमने चेक किया कि यहाँ इस पॉइंट को लाइन कहाँ से आ रही है, इस पॉइंट को जो लाइन आ रही है घर में कहाँ से आ रही है, वहाँ गए हम, वहाँ पर हमने चेक किया, मेन जो घर, उस घर का जो मेन था, मेन जो डीवी लगी हुई थी वहाँ पर चेक किया तो वहाँ पर भी न्यूट्रल नहीं आ रहा था, ठीक है। तो वहाँ पर न्यूट्रल नहीं आ रहा था। उसके बाद से हमने जो मीटर है हमारा, मीटर का हमने चेक किया, मीटर से जो जो मीटर में हमारा, जो मीटर से हमारे घर की जो लाइन गई अंदर को, उसको हमने चेक किया। तो हम क्या देखते हैं कि इसका न्यूट्रल ब्रेक हो गया था, न्यूट्रल जल गया था, ब्रेक हो गया था, ठीक है। तो ब्रेक होने की वजह से क्या हुआ दोस्तों, इसको न्यूट्रल नहीं मिल रहा था, न्यूट्रल की लाइन ब्रेक हो गई, ठीक है। ब्रेक हो गई तो उससे क्या हो रहा था कि जो हमारा इन्वर्टर इन्वर्टर है, इन्वर्टर से फेस तो हमारा जा रहा था, फेस तो क्योंकि हमने फेस तो हमने सिंगल वायर ले रखा है, जा रहा है, लेकिन न्यूट्रल ब्रेक होने की वजह से, न्यूट्रल की वायर ब्रेक होने की वजह से न्यूट्रल हमारा यहाँ से यहाँ जा रहा था, फिर यहाँ से आगे हमारा नहीं बढ़ रहा था, जिसके अंदर से घर के अंदर की सप्लाई जो थी न्यूट्रल, न्यूट्रल हमारा इन्वर्टर का कहाँ से आता है आपको बताता हूँ मैं। जो हमारा ये जो हमारा जो प्लग टॉप होता है, जिससे हम इन्वर्टर को सप्लाई देते हैं, जो हमारा प्लग टॉप होता है, ठीक है, प्लग टॉप में तीन जो होते हैं हमारा न्यूट्रल दोस्तों, न्यूट्रल हमारा इन्वर्टर के थ्रू ही चला जाता है। अगर आप प्लग निकाल दोगे इन्वर्टर का तो लाइनें बंद हो जाएंगी, ठीक है। तो न्यूट्रल के थ्रू ही हमारा इन्वर्टर जो न्यूट्रल होता है वो घर के अंदर गया होता है। ये चीज़ कई लोगों को पता नहीं होगी, ठीक है। जो नए नए काम सीख रहे होते हैं उनको ये चीज़ पता नहीं होती है और वो टेंशन में आता है कि हम अपना प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करें। तो कभी भी आपके साथ ऐसी कोई कंडीशन आती है तो आपने कैसे चेक करना है मैं आपको बता दिया है। उसके बाद भी एक चीज़ और बताऊंगा दोस्तों, ठीक है, उसके बाद एक छोटी सी और बताऊंगा। होता क्या है, जब भी आपके साथ ऐसी कंडीशन आए, आप अगर किसी घर में जाते हैं, इन्वर्टर आप देखते हैं कि यार इन्वर्टर की लाइन नहीं आ रही है, तो सबसे पहले आपने इन्वर्टर के पीछे जो आउटपुट होती है वहाँ पर टेस्ट लैम्प लगाना है, चेक करना है कि वहाँ पर आपका टेस्ट लैम्प ऑन हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर आपका टेस्ट लैम्प ऑन हो रहा है मतलब इन्वर्टर बैकअप दे रहा है। उसके साथ सेकंड आपका क्या है, जो आपने इन्वर्टर का जो प्लग जो इन्वर्टर का आपने मेन दे रखा है उसको चेक करना है कि वहाँ पर मेन आई है नहीं आई है, ठीक है, दो चीज़ें। और उसके बाद से अगर आपका इन्वर्टर फॉल्ट दिखा रहा है, अगर आपका इन्वर्टर बैटरी लो दिखा रहा है, ठीक है, बैटरी लो दिखा रहा है, तो उस कंडीशन में भी आपकी लाइनें बंद हो जाएंगी। अगर बैटरी लो दिखा रहा है तो आपको समझना होगा हमारा जो इन्वर्टर होता है उसमें हमारे, ठीक है, यहाँ पर हमारा जो होता है मेन का होता है, ठीक है, मेन लाइन यहाँ पर दिखती है, उसके बाद से यहाँ पर चार्जिंग का दिखता है, फिर उसके बाद से इको दिखता है, उसके बाद से यूपीएस होता है, ठीक है, ये, ये तो यूपीएस और इको दो मोड होते हैं। उसके बाद दोस्तों आपका होता है बैटरी लो, बैटरी लो होता है, उसके बाद से एक फॉल्ट का भी होता है, ठीक है। इस टाइप के ये इंडिकेटर वहाँ पर होते हैं जो हमें बताते हैं कि हमारे इन्वर्टर में क्या दिक्कत है। अगर आपके घर में बैकअप नहीं आ रहा है और आपका बैटरी लो साइन दिखा रहा है तो उस कंडीशन में क्या होता है, आपकी बैटरी लो हो गई होती है। अगर बैटरी आपकी लो हो जाती है तो उसको इन्वर्टर चार्ज नहीं कर सकता। उस कंडीशन में आपने क्या करना है, आपने अपनी बैटरी को, ठीक है, आपने अपनी बैटरी को एक चार्जर लाना है बारह वोल्ट का, ठीक है, बारह वोल्ट का चार्जर लाना है और उससे इसको चार्ज करना है कम से कम बारह घंटे, बारह आवर्स, ठीक है। जब आप उसको बारह घंटे चार्ज करते हैं तो उसके बाद से वो बैटरी चार्ज हो जाती है। उसके बाद जब आप उसको इन्वर्टर से जोड़ेंगे तो फिर इन्वर्टर उसको चार्ज करना शुरू कर देगा।
अगर बैटरी लो हो जाती है तो उसके बाद से इन्वर्टर चार्ज नहीं कर, कर सकता है, इस चीज़ को आप याद रखना। नंबर दो, बैटरी लो। उसके बाद से अगर अगर बैटरी लो में आपका इंडिकेशन नहीं, ऑन नहीं हो रहा है और आपका जो फॉल्ट वाला स्विच है, फॉल्ट में आपकी लाइट चल रही है और आपका बैकअप घर में नहीं आएगा उस कंडीशन में भी, उस कंडीशन में आपने क्या करना है, आपने इन्वर्टर के पीछे बैक साइड में फ्यूज लगा फ्यूज लगा होता है, ठीक है। फ्यूज भी इन्वर्टर के किसी इन्वर्टर में एक फ्यूज लगा होता है, किसी में दो फ्यूज लगे होते हैं। एक लगा रहता है चार्जिंग का फ्यूज, एक लगा रहता है मेन का फ्यूज, ठीक है। अगर आपका चार्जिंग का फ्यूज उड़ गया है तब भी फॉल्ट में लाइट जलेगी, अगर आपका मेन का फ्यूज उड़ गया है तब भी आपका इसमें फॉल्ट में आपका लाइट जलेगी। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने अपना फ्यूज चेक करना है। अगर फॉल्ट आ रहा है तो सबसे पहले आपने फ्यूज चेक करना है, ठीक है। अगर आपका फ्यूज हंड्रेड परसेंट उड़ा होगा, ये मैं गारंटी दे रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद फ्यूज आपने लगाया और उसके बाद भी अगर आपका बैटरी चार्ज नहीं कर रहा है, बैटरी आपकी फुल है, आपने चार्ज कर ली है और ये मेन में साइन नहीं दिखा रहा है, वीडियो को ध्यान से देखिएगा दोस्तों, बहुत काम का वीडियो है। अगर मेन में आपका मेन नहीं दिखा रहा है, चार्जिंग भी नहीं दिखा रहा है, मेन भी नहीं दिखा रहा है, ठीक है, केवल आपका इको या यूपीएस में आपकी लाइट जल रही है और बैकअप इन्वर्टर आपका बैकअप दे रहा है अभी, इस कंडीशन में आप अगर मेन आपका बंद हो जाता, मेन आपका नहीं आ रहा है, इन्वर्टर बैकअप दे रहा है, तो उस कंडीशन में क्या होगा, जब तक आपकी बैटरी रहेगी तब तक वो बैकअप देगा, उस हिसाब से वो बंद हो जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि आपके इन्वर्टर के अंदर फॉल्ट है, आपको इन्वर्टर को रिपेयर करना कराना पड़ेगा। तो ये कुछ कंडीशन थी जो मैंने आपको इन्वर्टर की बताई, ठीक है। अगर आपको ये समझ में आया है तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं। अगर कुछ चीज़ छूट गई है तो उसको भी कमेंट करके बताएं। 98% लोग वीडियो देख रहे हैं, सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और जो भी दिक्कत है कमेंट कीजिए। डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर है, कॉल कर सकते हैं। दिन भर में कम से कम से मैं 10 से 15 लोगों के कॉल मेरे को पर डे आते हैं और मैं सबका आंसर देता हूँ और सबकी हेल्प करता हूँ। दोस्तों कल मिलते हैं ऐसे वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।